Hello and welcome to Jam Chem and PadhRe-IIT JAM App. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत किया जाता है। तो हम डिस्कस कर रहे थे CUET PG 2022 का वीडियो सॉल्यूशन, जिसमें हम पहले दो पार्ट डिस्कस कर चुके हैं केमिस्ट्री सब्जेक्ट के। तो अभी तक हम 50 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, तो लास्ट के 25 क्वेश्चन बचते हैं, तो वो आज हम इस पार्ट थ्री में डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है, तो पार्ट थ्री है ये हमारा, पहले दो पार्ट हो चुके हैं। अगर अभी तक आपने उनको नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हैं। ये जो पार्ट है इसमें मोस्टली क्वेश्चन रहने वाले हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे। अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहता है CUET PG की, जैम की, पीजीटी एग्जाम्स की, तो आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन से। PadhRe-IIT JAM App है। टेलीग्राम पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं jam chem 2020 से। और ये हमारे दो कॉन्टैक्ट नंबर है। अगर आपको PadhRe-IIT JAM App के कोर्सेज के बारे में कोई भी जानकारी लेनी है तो आप इन दोनों नंबरों पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं 76 नंबर क्वेश्चन से, क्योंकि 75 तक हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। मोस्टली क्वेश्चन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के रहने वाले हैं यहाँ से। तो देखिए बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपका रिएक्शन मैकेनिज्म से। रिएक्शन मैकेनिज्म से नो क्वेश्चन पूछे गए हैं, ज्यादा टफ नहीं है, बेसिक क्वेश्चन पूछे हैं, इजी क्वेश्चन पूछे, लेकिन नो क्वेश्चन रिएक्शन मैकेनिज्म से। तो हाँ, यहां पे जरूर देखने को मिला ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में कि जो ऑफिशियल सिलेबस दिया गया था उससे जुड़े हुए क्वेश्चन ज्यादा पूछे गए हैं। यहां पे बिल्कुल ये बात देखने को मिली। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ही रिएक्शन मैकेनिज्म से पूछा गया है आपका। तो आपको दो स्टेटमेंट गिवन है, आपको बताना है in the light of above statement choose the correct answer. तो E2 यानी कि E2 elimination reaction जो होती है हमारी, क्या वो सेकंड ऑर्डर की काइनेटिक्स को फॉलो करती है? तो ये बात तो बिल्कुल सही है। Not occupied by rearrangement, तो ये भी बिल्कुल सही है। ठीक है, तो यानी कि फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल करेक्ट हो जाती है। E2 reaction shows large hydrogen isotope effect, isotopic effect होता है ना, है ना, तो ये भी बेसिकली बात बिल्कुल सही है। यहाँ पे ये लार्ज शो करती है भाई E2 elimination. E1 में आपको इतना देखने को नहीं मिलेगा ये वाला फंडा। हाँ, E2 में जरूर देखने को मिलता है आपका हाइड्रोजन आइसोटोपिक इफेक्ट। तो ये बात दोनों ही बिल्कुल ट्रू है। तो both statement first and second are true. Theoretical है, इसमें कुछ भी आपका ऐसा नहीं है। जब आपको ई वन की, ई टू की, ई वन सी बी की, ई आई की, जब आपको थ्योरेटिकल बातें पढ़ाई जाती हैं तो वहां पे ऑलरेडी ये चीजें लिखवाई जाती हैं, समझाई जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर भी अच्छा क्वेश्चन है, स्टीरियो केमिस्ट्री से है, आर एस नोमेनक्लेचर से है, और मैंने बताया भी था कि क्वेश्चन आएगा ही आएगा। देखिए स्टूडेंट बहुत सिंपल है, मैं इसको अलग कर लेता हूं निकाल के। मैं पहले दो नंबर कार्बन की बात कर रहा हूं, तो यहां से मैं इसको अलग कर लेता हूं। यहां पे ओ एच रहा होगा, यहां पे C double bond O H रहा होगा, एंड ये जो कार्बन है, ये वाला जो कार्बन, इसके ऊपर आपका ओ एच लगा हुआ है कुछ ऐसे। तो आपको बताना है कि इसकी जो है कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी। देखिए स्टूडेंट यहाँ पे हाइड्रोजन भी लगा होगा, हम ऐसा मान लेते हैं, है ना। तो सबसे पहले हमें क्या करना था, ये कार्बन नंबर टू है, सबसे पहले हमें यहाँ पे करनी होती है numbering according to CIP rule. CIP rule के अकॉर्डिंग नंबरिंग कीजिए। तो according to CIP rule, CIP rule क्या कहता है, सबसे पहली प्रायोरिटी देनी होती है आपको हाईएस्ट एटॉमिक नंबर को। तो देखिए ये भी कार्बन के साथ जुड़ा हुआ या हाइड्रोजन, ये OH ही रहा, तो हाईएस्ट प्रायोरिटी मिलेगी ऑक्सीजन को, OH को, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर हाईएस्ट है। उसके बाद अगर आपका एटॉमिक नंबर सेम हो जाता है तो आप मास नंबर भी देख सकते हैं कुछ केसेस में। अब यहां पे देखिए ये भी कार्बन है और ये भी कार्बन है, यहां पे OH लगा हुआ, बट यहां पे डबल बॉन्ड O लगा हुआ है। अगर डबल बॉन्ड O हो, इसका इनडायरेक्टली मीनिंग आप ये भी निकाल सकते हैं कि यहां पे दो O लगे हुए हैं। तो यहां तो एक ही O है बट यहां दो O है, इसलिए इसको सेकंड प्रायोरिटी मिलेगी। तो ये आपकी सेकंड प्रायोरिटी और ये आपका थर्ड प्रायोरिटी और हाइड्रोजन आपकी फोर्थ प्रायोरिटी, ठीक है। तो फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे आगे, डैश पे, वेज डैश, ठीक है। अब आप देखिए वन टू थ्री की डायरेक्शन कैसे आ रही है, वन टू थ्री की, आप वन टू थ्री की डायरेक्शन देखिए तो वन टू थ्री की डायरेक्शन आ रही है आपका एंटी क्लॉकवाइज। वन टू थ्री के डायरेक्शन की देखो, अगर आपका फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे हो, ठीक है, एंड वन से टू, टू से थ्री, अगर वो क्लॉकवाइज हो, क्या हो, अगर वो क्लॉकवाइज होती तो एस कॉन्फ़िगरेशन होती, तो एस कॉन्फ़िगरेशन होती। इसी प्रकार अगर फोर्थ प्रायोरिटी डैश पे, वेज पे हो, वेज पे हो तो वन से टू, टू से थ्री, अगर ये क्लॉकवाइज होती तो आर कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो वेज डैश वाला थोड़ा सा फंडा देख लेना आपने। तो अब यहां पे देखिए फोर्थ प्रायोरिटी यहां पे आ गई और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, तो अगर क्लॉकवाइज होती तो एस होती, बट अब यहां पे आर, क्या कॉन्फ़िगरेशन आ गई जी, आर। टू की कॉन्फ़िगरेशन क्या आ गई, आर। इस ऑप्शन को हटा दो। इसी प्रकार आप यहीं पे देख लीजिए, अब ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं है, यहीं पे देख लीजिए, है ना, हाइड्रोजन का कोई फंडा नहीं है, कहीं पे भी दिखा दो। पहली प्रायोरिटी जाएगी यहां पे। अब देखो दूसरी प्रायोरिटी पे ओ एच ओ एच सेम है, तीसरी पे कार्बन है, लेकिन यहां पे तीसरी पे कार्बन के साथ ऑक्सीजन लगा हुआ है, कार्बन के साथ ऑक्सीजन, तो सेकंड प्रायोरिटी ये, ये इस वाले कार्बन को जाएगी, थर्ड प्रायोरिटी इसको जाएगी और फोर्थ प्रायोरिटी इसको जाएगी। अब वन टू थ्री की डायरेक्शन वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, फोर्थ प्रायोरिटी वेज पे है और वन टू थ्री के डायरेक्शन क्लॉकवाइज है, इसका मतलब आर कॉन्फ़िगरेशन, तो इसका मतलब थ्री की भी आर आएगी, थ्री की भी आर, थ्री की भी आर, थ्री की भी आर। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, ठीक है। अब देख लेते हैं भाई हमारा कार्बन नंबर फोर्थ, यहां पे ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स। तो सबसे पहले तो इसी को जाएगी फर्स्ट प्रायोरिटी, तो यहां कार्बन पे OH लगा हुआ है, ठीक है, यहां भी कार्बन पे OH लगा हुआ है, बट यहां पे हाइड्रोजन लगा हुआ है और यहां पे फिर से कार्बन और OH लगा हुआ है, तो सेकंड प्रायोरिटी फिर से इसको जाएगी, थर्ड प्रायोरिटी इसको जाएगी और फोर्थ प्रायोरिटी इसको जाएगी। फिर से फोर्थ प्रायोरिटी आपका वेज पे है, डैश पे है, ये शायद मैं डैश वेज गलत बोल रहा हूं भाई, बाकी आप यहां से समझ लीजिए, है ना, इस तरीके से समझ लीजिए। तो यहां से फिर से अगर आप देखेंगे तो वन टू थ्री के डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज है एंड फोर्थ प्रायोरिटी यहां पे आ रही है, फिर से इसकी आर कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो आएगा ए। टू भी आर कॉन्फ़िगरेशन शो करेगा, थ्री भी आर कॉन्फ़िगरेशन शो करेगा एंड फोर भी आर कॉन्फ़िगरेशन शो करेगा, है ना। इसको आप कहीं न्यूमैन प्रोजेक्शन में सॉरी न्यूमैन तो नहीं, आप फिशर प्रोजेक्शन में कन्वर्ट करें, इतना टाइम वेस्ट नहीं करना होता, आप डायरेक्ट यहां से निकाल सकते हैं। A is the correct answer. Next question बहुत सिंपल क्वेश्चन है और बहुत बार पूछा जा, जा चुका है बहुत सारे एग्जाम में। पहले सिंपल सिंपल की बात कर लेते हैं। देखिए भाई, अगर हम बात करें sp3 hybridization, पक्का ही नॉन एरोमेटिक हो गया, तो ये तो डी तो इससे मैच कर गया। ये सारे बच्चे जानते हैं सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन हकल रूल को फॉलो कर रहा है, एरोमेटिक हो गया। Four pi electron anti aromatic हो गया। और ये वाला जो सिस्टम है इसको हम बोलते हैं होमो एरोमेटिक कंपाउंड। इसको हम क्या बोलते हैं? होमो एरोमेटिक कंपाउंड। देखिए पूरे इस, अगर इस कार्बन को छोड़ दे तो बाकी पूरे सिस्टम में कॉन्जुगेशन है एंड बाकी पूरा सिस्टम सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन को फॉलो भी कर रहा है। तो इस टाइप की स्पेशल कैटेगरी को हम होमो एरोमेटिक भी बोलते हैं। ऑलरेडी सीयूईटी में बहुत बार पूछा जा चुका है ये आपसे, ठीक है। तो यहां पे इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या आएगा? ए का थर्ड, तो ए का थर्ड ए के ऑप्शन में दे रखा ऑप्शन नंबर डी में, ए का थर्ड ए के ऑप्शन में दे रखा है और वो है आपका option number three. Okay, hope कि आपको समझ में आ गया होगा, बहुत ही इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से रिएक्शन मैकेनिज्म से पूछा गया, बहुत ही simple question. The rate of SN1 reaction depends on the both carbon skeleton, इसको बेसिकली आप सबस्ट्रेट भी बोल सकते हैं, एंड न्यूक्लियोफाइल। क्या इन दोनों पे डिपेंड करता है? नहीं भाई, और भी बहुत सारे फैक्टर होते हैं, लिविंग ग्रुप भी होता है, है ना, लिविंग ग्रुप भी होता है, सोलवेंट भी होते हैं, बहुत सारे फैक्टर होते हैं, है ना। तो ओनली ये दो नहीं होते, इसके अलावा भी होते हैं, ये बात तो पक्का है। लिविंग ग्रुप का पक्का फंडा रहता ही रहता है, एस एन वन हो चाहे एस एन टू कौन सी भी हो। उसके बाद इसका मतलब ये कुछ हद तक गलत लग रही है। अगर आप स्टेटमेंट टू देखोगे तो यहाँ पे कह रहा है कि एस एन टू में कार्बन, सॉरी, कार्बन स्केलेटल तो होता ही होता है, लीविंग ग्रुप भी होता है एंड न्यूक्लियोफाइल पे भी रिलेट करता है। तो ये, ये कुछ हद तक ठीक है, ये सही है, है ना। इसीलिए यहाँ पे इन्होंने बोला है कि आपका दोनों स्टेटमेंट तो ट्रू नहीं है, ये बोल रहे कि फर्स्ट स्टेटमेंट, सॉरी डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। फर्स्ट स्टेटमेंट फॉल्स है क्योंकि वो सारे पैरामीटर पे खरी नहीं उतर रही है। सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा आपका D. D is the correct answer, D is the correct answer. चलिए, बहुत सिंपल क्वेश्चन था, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Which of the following trends of nucleophilicity is not correct? इनमें से न्यूक्लियोफिलिसिटी का ट्रेंड करेक्ट नहीं है, इन ऑप्शंस में से वो आपको बताना है। देखिए सबसे पहले अगर आप ये बात करेंगे ईटी, ईटी एंड यहाँ पे ओ नेगेटिव, दूसरा ओ एच नेगेटिव। देखिए अगर आपको थोड़ा बहुत ध्यान हो कि किसका, इसमें देखो कैसे आप रिलेट कर सकते हैं, कैसे आप समझ सकते हैं। दोनों पे ऑक्सीजन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है, बट ये आर है, कार्बन है बेसिकली, एंड ये हाइड्रोजन है, तो यहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कम है, इसलिए इसके ऊपर कम नेगेटिव डेवलप होगा, इसलिए इसके ऊपर कम नेगेटिव डेवलप होगा, वहां पे ज्यादा नेगेटिव डेवलप होगा, तो इसलिए ये वाला अनस्टेबल है, बेसिकली इलेक्ट्रॉन डोनेट करना चाहेगा, तो ये एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, ये एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल होगा, ठीक है। अमोनिया भी अच्छा न्यूक्लियोफाइल होता है एज कंपेयर टू, देखो भाई एक तो लोन पेयर नाइट्रोजन पे ऑक्सीजन पे, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव वाला तो इलेक्ट्रॉन पेयर इजीली देगा नहीं, नाइट्रोजन दे देगा, ये भी ठीक है। तो ये दोनों तो ऑर्डर ठीक ही दिख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद ये देखो यहाँ पे बेसिकली क्या फिनोक्साइड आयन है, तो फिनोक्साइड आयन तो रेजोनेंस स्टेबलाइज है, इसका जो ये negative charge this is the part of conjugation, तो इसके पास एबिलिटी रहेगी नहीं ज्यादा इलेक्ट्रॉन देने की, इसलिए ये एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल, न्यूक्लियोफिलिसिटी इसकी ज्यादा नहीं होती है। तो पक्का एक तो ये मिल गया हमें ऑप्शन सी जो, जो कि इनकरेक्ट है। आई नेगेटिव की ज्यादा न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा होती है बी आर से, ये भी सही है। उसके बाद यहां पे देखिए this is also resonance stabilised, ये फिर से रेजोनेंस स्टेबलाइज है, वो रेजोनेंस स्टेबलाइज नहीं, तो ये अच्छा है न्यूक्लियोफिली, इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा होगी इसके कंपैरिजन में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा डी, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा डी। इन जो आपका सी और ई है, सी और ई ऑप्शन है, वहां पे रेजोनेंस की वजह से जो नेगेटिव चार्ज वो डीलोकलाइज हो गया है, तो उसकी अवेलेबिलिटी इतनी ज्यादा नहीं है, इसलिए उनकी न्यूक्लियोफिलिसिटी का ऑर्डर यहां पे गलत दिया हुआ है। So D is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं भाई। देखिए रिएजेंट से जुड़ा हुआ बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन। सोडियम बोरोहाइड्राइड है, सोडियम बोरोहाइड्राइड एक एल्डिहाइड है और एक आपका एस्टर है। तो बच्चे को पता होता है कि सोडियम बोरोहाइड्राइड एल्डिहाइड को रिड्यूस कर देगा, बट वो एस्टर को रिड्यूस नहीं करता है, एस्टर को रिड्यूस नहीं करता है। तो पहले में दोनों, पहले में एस्टर को रिड्यूस करवा दिया, गलत है। दूसरा बिल्कुल सही है। So B is the correct answer. Sorry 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 sorry, इसने कार्बोक्सिलिक एसिड में कन्वर्ट कर दिया, ऐसा नहीं है भाई, ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। Yes, C is the correct answer, C आएगा। ये क्या करेगा, एल्डिहाइड को अल्कोहल में कन्वर्ट कर देगा, एस्टर वैसा का वैसा रहेगा, और जो कि आपको ऑप्शन नंबर सी में दिखाई दे रहा है। ठीक है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बहुत ही इजी क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A reaction between methyl bromide, तो ये रहा जी आपका C H three B R and sodium tert butoxide, sodium tert butoxide, ये रहा जी। तो बताओ क्या होगा? तो यहां पे बेसिकली क्या होगा ना, ये अटैक करेगा यहां पे एंड बी आर लीव कर जाएगा, और जैसे ही ये लीव करेगा तो यहां पे कहानी बनेगी कुछ, ये सी एच थ्री आके यहां पे लग जाएगा। तो बेसिकली एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। कैसी रिएक्शन हो जाएगी? एक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। तो यहां से आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा क्या? Tert tert butyl methyl ether. इसको बोलेंगे tert butyl tert butyl methyl ether, ठीक है ना। A is the correct answer, ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। नेक्स्ट देखिए, बहुत सिंपल है, देखने से काफी आसान भी लग रहा है, काफी बार पूछा भी जाता है। देखिए जब आपने लिया एल्डिहाइड, ठीक है ना, ये रहा जी आपका एल्डिहाइड, और इसकी रिएक्शन आपने करवा दी किसके साथ, इसको इसको इस तरीके से लिख देते हैं H two N O H के साथ। तो यहां से आपको क्या निकाल देना होता है, ये वाटर निकाल देना होता है। तो यहां पे क्या बनता है, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं भाई बताओ फटाफट से। तो इसको बोला जाता है ऑक्साइम। इसको क्या बोला जाता है, ऑक्साइम, ठीक है ना। इसको क्या बोलेंगे, ऑक्साइम। तो फर्स्ट का थ्री। इसी प्रकार इसी प्रकार आपको ऐसा यहां पे भी करना है। N H two N H two है तो फिर दूसरी जगह क्या बन जाएगा जी, ये रहा जी एन एच टू लग जाएगा। इसको क्या बोला जाएगा, हाइड्राजीन, हाइड्राजोन बोल सकते हैं। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा जी, यहां से बी का आंसर आ जाएगा फोर्थ, बी का आंसर आ जाएगा फोर्थ। अगर पी ये रहा तो ये क्या बनना, ये क्या बन जाएगा, अगर यहाँ पे ये तो सिंपल था हाइड्राजीन, तो इसलिए हाइड्राजोन बन गया। ये फिनाइल हाइड्राजीन है तो इसलिए फिनाइल हाइड्राजोन बन जाएगा। तो सी का आ गया सेकंड। और जब आप इसकी यूरिया की रिएक्शन करवाएंगे, यूरिया टाइप का ही कॉम्प्लेक्स है, इसकी रिएक्शन जब करवाएंगे तो ये बनेगा ए सेमी कार्बाजोन, सेमी कार्बाजोन, ठीक है। तो बहुत सिंपल है मेरे हिसाब से। ए का थर्ड, बी का फोर्थ, सी का टू एंड डी का first. A is the correct answer. इस क्वेश्चन का जो सही आंसर आ जाएगा वो A is the correct answer. बहुत ही सिंपल सी प्रोसेस होती है, ऑलरेडी बच्चों को पता होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। Given below the following statement, क्या पैरानाइट्रोफिनोल ज्यादा एसिडिक होता है फिनोल से? बिल्कुल सही बात है जी, ये तो बिल्कुल सही बात है। क्यों? क्योंकि NO2 का माइनस एम इफेक्ट लगता है। ये रहा जी फिनोल और ये रहा जी यहां पे NO2, ये OH है ना, तो ये रहा जी आपका NO2। ये कह रहा है क्या ये ज्यादा एसिडिक है? बिल्कुल सही बात है। NO2 का माइनस एम इफेक्ट लगता है, तो माइनस एम क्या करेगा, इसको स्टेबलाइज करेगा। जितना ज्यादा स्टेबल कॉन्जुगेट बेस होता है उसकी उतनी ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ है। तो पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद paranitrophenol is less acidic than three five dimethyl four nitrophenol. बनाना पड़ेगा भाई इसको थोड़ा सा, तो ये एक और बना लेते हैं। यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, कह रहे हैं कि तीन और पांच पे ये OH हो गया, ये दो नंबर हो गया, ये तीन, यहाँ पे लगा दिया जी मिथाइल, यहाँ पे लगा दिया मिथाइल और यहाँ पे लगा दिया NO2। देखिए बेसिकली बहुत बढ़िया है। क्या पैरानाइट्रोफिनोल लेस एसिडिक होगा? पैरानाइट्रोफिनोल, ये रहा जी पैरानाइट्रोफिनोल, इससे लेस एसिडिक होगा। देखिए ठीक है, ये बात कुछ लेस एसिडिक नहीं होगा, ये ये स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, लेस एसिडिक नहीं होगा। देखिए यहां पे होना क्या ना, बेसिकली ये ये दोनों आने की वजह से कुछ हद तक ये NO2 out of plane चला जाएगा, आप हम समझ सकते हैं, जिसकी वजह से माइनस एम लगेगा नहीं, माइनस एम नहीं लगेगा, तो इसकी एसिडिटी कम होगी ना कि इसकी। तो ये तो मुझे यहां से इनकरेक्ट लग रही है, बाकी अभी एक बार और इसको वेरीफाई कर लेंगे। Phenol acidity is based on the stability of corresponding conjugate base, बिल्कुल सही बात है जी, बिल्कुल सही बात है। Paramethoxyphenol is more acidic than phenol, बिल्कुल गलत बात है जी, बिल्कुल गलत बात है। क्यों? देखिए ये कह रहा है कि यहाँ पे ये तो फिनोल है, यहाँ पे OCH3 लगा दो, अरे भाई ये तो plus M plus M plus M की वजह से इस कॉन्जुगेट बेस को अनस्टेबल करेगा। अगर कॉन्जुगेट बेस अनस्टेबल हो गया तो फिर क्या होगा, एसिडिटी कम हो जाएगी। तो इसीलिए कह रहा है ज्यादा एसिडिक नहीं जी। Phenol are more acidic than, बिल्कुल सही बात है, फिनोल्स ज्यादा एसिडिक होते हैं अल्कोहल से, उसका रीजन होता है their resonant stability, resonance possible होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे नजर आ रहा है ए सी ई, ए सी ई, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा C, A C is the correct answer, A C is the correct answer. Next question, GOC का क्वेश्चन था simply. This is BVO, This is B V O, इसको बोला जाता है Baeyer Villiger oxidation. Baeyer Villiger oxidation. सबसे पहले देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा कि एक पीएच है, उसके बाद C double bond O and यहाँ पे सी एच थ्री है। इसकी रिएक्शन करवाई गई है आपका ट्राईफ्लोरो, अ, पेरोक्सो एसिड से, ऐसा कुछ होता है ये M C P B A भी, जो भी आप बोलना चाहे बोल देना। तो क्या होगा जी यहाँ पे M C P B A मान लेता हूं मैं, वैसा ही कुछ है, बाकी फर्क नहीं पड़ता। ये देखने से पता लग रहा पर एसिड है ना, पर एसिड है एंड आपका कीटोन है या एल्डिहाइड है, कोई, अ, मतलब, अ, एल्डिहाइड ही है बेसिकली ये, तो कीटोन है सॉरी। तो यहाँ पे क्या होगा, बेयर्स विलेजर ऑक्सीडेशन होगी। अब बात ये आती है कि यहाँ पे ओ डालें या यहाँ पे, तो इसके लिए हम माइग्रेटिंग ऑर्डर देखते हैं, माइग्रेटिंग ऑर्डर देखते हैं। तो माइग्रेटिंग ऑर्डर में फिनोल और मिथाइल से पहले जो नंबर है मिथाइल का ही नंबर, इस फिनाइल का नंबर आता है एज कंपेयर टू मिथाइल। इसीलिए हम क्या करेंगे, ये जो P है यहाँ O and C double bond O C H three, ये, ये बिल्कुल करेक्ट हो गया। ए में तो ये बिल्कुल करेक्ट हो गया। तो ऐसा आपको कहाँ नजर आ रहा है, ऐसा मुझे नजर आ रहा है, इसमें तो बिल्कुल नहीं नजर आ रहा है, बी में फिर भी नजर आ रहा है, इसमें भी नजर नहीं आ रहा है और इसमें भी नजर नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ अगर आपको इतना ध्यान है कि पीएच की माइग्रेटिंग पावर ज्यादा होती है एज कंपेयर टू फिनाइल, तो बात बन जाएगी, सॉरी मिथाइल, ये रहा, ये होता है। तो बी इसी प्रकार अगर एक आपके पास फिनाइल है और एक थ्री डिग्री, थ्री डिग्री है, तो थ्री डिग्री की ज्यादा होती है पीएच से भी, इससे भी ज्यादा होती है इस, इसकी। तो यहां पे फिर आपको क्या कर देना, इसीलिए यहां इसी साइड इसका रखा गया है OH, यहां पे, यहां पे आपको O लगाना है। तो यह है बेयर्स विलेजर ऑक्सीडेशन। इसके लिए आपको थोड़ा सा माइग्रेटिंग एप्टीट्यूड, माइग्रेटिंग पावर का पता होना चाहिए। अगर वो आपको आती है तो आप इसका आंसर इजीली कर पाते हैं, कोई मैकेनिज्म में जाने की ज्यादा जरूरत होती नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन नजर आ रहा है, कार्बोक्सिलिक एसिड की एसिडिटी बतानी है। ये एसिटिक एसिड है, यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा एक इथाइल लगा दिया है, यहाँ पे एक क्लोरीन और यहाँ पे दो क्लोरीन। तो हमें पता है chlorine minus I effect show करता है। अगर माइनस आई इफेक्ट शो करेगा तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को अपनी तरफ खींचेगा, जिससे कि ये कॉन्जुगेट बेस ज्यादा स्टेबल होगा। जितना ज्यादा कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होगा उतनी ज्यादा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ होगी। यहाँ पे एक क्लोरीन, वहां पे दो क्लोरीन, तो दो क्लोरीन ज्यादा इलेक्ट्रॉन खींचेंगे तो ज्यादा स्टेबिलिटी होगी, ज्यादा एसिडिक स्ट्रेंथ होगी। तो डी की एसिडिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा होगी, इन दोनों को हटा दो। उसके बाद सी की होगी, उसके बाद ए की होगी। क्यों? इथाइल तो प्लस आई शो करता है, इथाइल क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा। अगर इथाइल इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा तो कॉन्जुगेट बेस को अनस्टेबल करेगा, कॉन्जुगेट बेस को अनस्टेबल करेगा तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी कम हो जाएगी। इसीलिए यहां पे करेक्ट आंसर आएगा B, B is the correct answer. इस क्वेश्चन का सही जवाब आएगा बी। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पे। तो देखिए भाई ये भी बेसिकली इनडायरेक्टली रिलेट करता है रिएक्शन मैकेनिज्म से, ठीक है। तो ये रिएक्शन कोऑर्डिनेट एनर्जी का ग्राफ यहाँ पे दिया गया है। तो बता रहे हैं भाई पहला जो the first and second step respectively of the about two step reaction, बताओ कौन सा एंडोथर्मिक है कौन सा एक्सोथर्मिक है। देखिए भाई ये यहाँ पे और ये यहाँ पे, अगर आप इसको थोड़ा सा और बढ़ा के देखेंगे यहाँ पे तो ओवरऑल एनर्जी का कुछ न कुछ क्या हो रहा है यहाँ पे, बेसिकली गेन हो रहा है। एनर्जी का यहाँ पे कुछ न कुछ गेन हो रहा है, इसलिए ये वाला होगा आपका एंडोथर्मिक, ठीक है। ये दोनों हटा दो फर्स्ट स्टेप। उसके बाद यहां से अगर यहां पे आएंगे तो एनर्जी आपका जो है रिलीज हो रही है, एनर्जी रिलीज हो रही है। देखिए प्रोडक्ट की जो एनर्जी थी, रिएक्टेंट की जो एनर्जी थी प्रोडक्ट की उससे कम हो गई, इसका मतलब एनर्जी रिलीज हुई होगी, है ना, और दिख भी रहा है यहां से, तो इसलिए ये एंडोथर्मिक है पहला स्टेप और दूसरा एक्सोथर्मिक है। सो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा बी। सो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा बी। ज्यादातर क्वेश्चन मैकेनिज्म बताने वाले नहीं पूछे हैं, जिसमें मैकेनिज्म की बात आएगी जरूर बताया जाएगा काफी अच्छे तरीके से। The major product formed in the reaction between N-butane chlorine under photochemical condition. तो देखिए भाई ये रहा जी आपका ब्यूटेन। अब यहां पे इन्होंने बोला कि क्लोरिनेशन करवा दो, इनडायरेक्टली यही तो बोल रहे हैं कि क्लोरिनेशन करवा दो। तो आप सभी को पता होना चाहिए कि यहाँ पे फ्री रेडिकल बनता है और उस फ्री रेडिकल की स्टेबिलिटी को देख के हम मेजर प्रोडक्ट बताते हैं। तो क्या क्या पॉसिबिलिटी है फ्री रेडिकल बनने की इसके अंदर? एन ब्यूटेन वैसे है ये, तो इसके अंदर दो ही पॉसिबिलिटी दिखती है, एक तो आपका यहाँ रेडिकल बन सकता है और दूसरा आपका यहाँ रेडिकल बन सकता है। अब जहां रेडिकल बनेगा वहीं तो आपको क्लोरीन लगाना है ना, तो एक आपने यहाँ पे क्लोरीन लगाया और दूसरा आपने यहाँ पे क्लोरीन लगाया, तो कौन से वाला प्रोडक्ट मेजर प्रोडक्ट होगा? तो मैं कहूंगा ये वाला मेजर प्रोडक्ट होगा। उसकी, उसका रीजन ये है कि इसके पास फाइव अल्फा हाइड्रोजन है। ये वाला जो फ्री रेडिकल है, कार्बन फ्री रेडिकल है, ये ज्यादा स्टेबल है। अगर ये ज्यादा स्टेबल है तो यही मेजर प्रोडक्ट भी बनाएगा। तो इसका नाम क्या हो गया जी? टू क्लोरोब्यूटेन। इसका नाम क्या हो गया? मेजर प्रोडक्ट पूछा था, मेजर प्रोडक्ट पूछा था, तो इसका नाम हो गया टू क्लोरोब्यूटेन। सिंपल सा question, chlorination, photochemical reaction, free radical यहां पे बनता है, हमें पता ही होता है इसके बारे में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आपका पूछा गया है स्टीरियो केमिस्ट्री से। ये कह रहा है कि एक मॉलिक्यूल है, Any molecule which have plane of symmetry और सेंटर ऑफ सिमेट्री, क्या वो अकायरल होता है? बिल्कुल सही बात है, है ना। अगर सिमेट्री एलिमेंट प्रेजेंट है तो वो अकायरल होगा, सही स्टेटमेंट है, बिल्कुल बढ़िया है। Compound that contain stereogenic centre but themselves achiral is called meso, बिल्कुल सही बात है भाई। कुछ कंपाउंड हम ऐसे देखते हैं जिनके अंदर ऑलरेडी स्टीरियोजेनिक सेंटर प्रेजेंट होते हैं, जैसे इस टाइप के कुछ आप देख सकते हैं, मान लेते हैं कुछ इस टाइप का कॉम्प्लेक्स आप देख लो। अब इसके अंदर स्टीरियोजेनिक सेंटर प्रेजेंट है, ठीक है, फिर भी ये अकायरल है। उसका रीजन है कि ये वाला कंपाउंड इंटरनल ये जो है ना पीओएस शो कर रहा है, और मतलब इसकी वजह से ये मीजो कंपाउंड और मीजो कंपाउंड भी अकायरल की कैटेगरी में ही आते हैं, ठीक है। तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सो इस क्वेश्चन का भी करेक्ट आंसर आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। This is related to benzyne intermediate. इसका मैं आपको मैकेनिज्म जरूर बता दूंगा। पहले तो आप इसको ध्यान से देखिए, आपसे सिर्फ मेजर प्रोडक्ट पूछा है, है ना। मेजर प्रोडक्ट पूछा तो ये दोनों तो मेजर होने से रहे, तो आंसर आएगा आपका, आंसर आएगा आपका ए बी सी में से। तो मैं इसका पूरा मैकेनिज्म भी एक्सप्लेन कर देता हूं आपको। सबसे पहला देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है, सबसे पहले कुछ इस तरीके से ये दिया हुआ है यहाँ पे, ये आपका सी एच थ्री हो गया एंड यहाँ पे बी आर हो गया। अब देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन रहा होगा, तो सबसे पहला स्टेप हमारा क्या रहेगा यहाँ पे कि भाई N A N H two sodium ये दिया है, लिक्विड अमोनिया दिया है, तो हम यहाँ से प्रोटॉन को निकालेंगे। अब देखो भाई प्रोटॉन आप ये वाला निकालोगे या ये वाला निकालोगे, कोई फर्क पड़ना नहीं, कौन सा भी निकाल सकते हैं। मेनली सबसे पहला स्टेप यहाँ पे क्या होगा, इस तरीके से नेगेटिव यानी कि प्रोटॉन निकल गया यहाँ से ये रहा और यह सी एच थ्री। उसके बाद ये यहाँ पे अटैक करेगा, बी आर जाएगा, तो यहाँ पे किसकी फॉर्मेशन हो जाएगी, बेंजाइन की। तो यहां तक कोई डाउट होता नहीं है मेरे हिसाब से। आगे मेन बात आएगी, अब आपको यहाँ पे किसका अटैक कराना है, अब आपको यहाँ पे अटैक कराना है किसका, N H two negative amide का। अब देखो यहां से दो पॉसिबिलिटी बन सकती है, एक तो आप यहां इसका यहां अटैक करवाएं, इस बॉन्ड को यहां ब्रेक करें, दोनों कंडीशन में समझा देता हूं आपको, अब देख लीजिएगा। जैसे ही आपने इसका अटैक करवाया यहां पे, ये रहा जी, यहां एन एच टू गया एंड नेगेटिव चार्ज आया यहाँ पे, प्लस दूसरी पॉसिबिलिटी क्या हो सकती थी यहाँ पे, दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती कि ये सी एच थ्री रहा, यहाँ पे आपने एन एच टू का अटैक करवाया तो यह आया नेगेटिव चार्ज। अब आप खुद देख के बताओ, अकॉर्डिंग टू प्लस आई ये इलेक्ट्रॉन देगा है ना, ये इलेक्ट्रॉन देगा इसको, नेगेटिव चार्ज को इलेक्ट्रॉन देने का मतलब तो ये अनस्टेबल करेगा इसको, अनस्टेबल करेगा इसको, और ये थोड़ा सा दूर पड़ता है, ये स्टेबलाइज रहेगा, तो ज्यादा स्टेबल ये रहेगा, इसीलिए ये वाला आपका मेजर प्रोडक्ट होगा। एंड यहीं पे आपने हाइड्रोजन चिपका देना है, यहीं पे आपने हाइड्रोजन चिपका देना है। तो ऐसा ऑप्शन जो आपको नजर आ रहा है that is option number B. Option number B is the major product. हाँ, option number B is the major product, बिल्कुल सही है, है ना, माइनर हो ये सी तो वैसे भी पॉसिबल नहीं था, बी आर तो लास्ट में बचेगा ही नहीं, तो ए और बी में से आना था। वैसे ये दोनों प्रोडक्ट पॉसिबल है, लेकिन मेजर वाला जो होगा वो बी वाला प्रोडक्ट आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं स्टूडेंट। फिर से रिएक्शन मैकेनिज्म से इजी क्वेश्चन पूछा गया है। Addition of HBr to unsymmetrical alkene is Markovnikov addition. Only HBr है तो मार्कोनिकोव एडिशन, कोई दिक्कत नहीं है, तो सही है स्टेटमेंट ये। In the presence of peroxide anti Markovnikov product form, ठीक है। अगर HBr के साथ पेरोक्साइड दिया हो तो फिर एंटी मार्कोनिकोव रूल होता है, ये भी सही है। E2 elimination bridgehead position is easy to occur, अब इसको देखते हैं। SN2 reaction at vinylic position is difficult to occur, ये भी पक्का ठीक है। देखिए ऐसा कुछ होता नहीं है, ये बोल रहा है ना E2 elimination at bridgehead position is easy to occur, नहीं, ऐसा भी यहाँ पे इतना आ, होता नहीं है। सो इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा डी। डी यहाँ पे ए, बी और डी स्टेटमेंट सही है, सी स्टेटमेंट सही नहीं है। ब्रिज हेड पोजीशन पे इजीली E2 elimination नहीं होता है, ठीक है। ब्रिज हेड पे डबल बॉन्ड आप बना के तो सारा ही खराब कर दोगे, तो ब्रिज हेड पोजीशन पे E2 elimination नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पे। This is pinacol pinacolone rearrangement. तो सबसे पहला स्टेप क्या करोगे, आपका इसका अटैक करो, इन दोनों में से करवा सकते हैं। कहां कार्बोकटाइन बनाएंगे, जहां ज्यादा स्टेबल होगा। तो यहां दो दो फिनाइल रिंग लगे हुए, तो यहीं पे हम कार्बोकटाइन बनाएंगे भाई। तो कार्बोकटाइन हमने बनाया कहां पे, ये वाला जी। उसके बाद क्या होगा जी, रीअरेंजमेंट। उसके बाद क्या होगी यहां से रीअरेंजमेंट, ये वाला मिथाइल यहां पहुंचेगा, ये पॉजिटिव चार्ज यहां पहुंचेगा, तो कहानी बनेगी कुछ ऐसी। पिनाकोल पिनाकोलोन रीअरेंजमेंट का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल होता है। ये सी एच थ्री आ गया और ये C double bond O C H three आ गया। तो this is the this is the correct answer, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए ही दिया हुआ है। देखिए पहले स्टेप में हमने क्या किया, ऑक्सीजन का लोन पेयर एच पॉजिटिव पे गया, तो यहाँ पे ओ के ऊपर पॉजिटिव चार्ज वाटर एलिमिनेट हुआ, कार्बोकटायन बना। उसके बाद हमने यहाँ से मिथाइल का माइग्रेशन करवाया, जैसे ही मिथाइल माइग्रेशन करवाएगा पॉजिटिव चार्ज इस कार्बन पे आएगा, ये वाला ऑक्सीजन अपना लोन पेयर डोनेट कर देगा, प्रोटॉन बाहर निकल जाएगा और ये बन जाएगा। तो A is the correct answer, pinacol pinacolone rearrangement का ये क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A Claisen condensation of ethyl acetate in the presence of sodium ethoxide. तो देखिए भाई, ये आपका ETO and C double bond O C H three. This is ethyl acetate. इसकी रिएक्शन आपने करवानी है सोडियम इथोक्साइड की प्रेजेंस में, ये रहा। एंड यहां पे नाम भी लिखा हुआ क्लेजन कंडेंसेशन। सिंपल है बहुत ज्यादा। सबसे पहला स्टेप तो वही एसिड बेस रिएक्शन होती है यहाँ पे कि भाई आपका ये बेस रहा और ये यहां से प्रोटॉन को निकालेगा। तो पहले स्टेप में यहाँ पे होता क्या है, कुछ इस प्रकार से सी एच टू के ऊपर आ गया यहाँ पे नेगेटिव, प्लस में इसके दो मोल लेने होते हैं हमें ऐसे रिएक्शंस में। तो ये फिर से क्या होगा, E T O C double bond O C H three. अब ये एज अ न्यूक्लियोफाइल के तौर पे यहाँ अटैक करेगा, कुछ इस तरीके की कहानी बनेगी। तो यहाँ पे E T O C O के ऊपर आ गया नेगेटिव, यहाँ पे आ गया सी एच थ्री, यहाँ पे आ गया सी एच टू, यहाँ पे आ गया C double bond O and यहाँ पे ओ ई टी। अब क्या होगा, ओ नेगेटिव नीचे आएगा एंड ई ओ टी यहां से बाहर निकल जाएगा। तो फाइनल जो प्रोडक्ट हमारे पास बचेगा वो क्या बचेगा यहां से, C H three C double bond O C H two C double bond O and O E T. ये आपका फाइनल प्रोडक्ट होगा according to Claisen condensation reaction. तो ऐसा आपको जो दिखाई दे रहा है मेरे हिसाब से वो कौन से ऑप्शन में दिखाई दे रहा है भाई, C H three C double bond O C H two C रहा। B is the correct answer. क्या आ गया भाई आपका, B is the correct answer, Claisen condensation का रिएक्शन। देखिए तीन नेम रिएक्शन तो अभी तक हो ही चुकी है। पहली रिएक्शन थी बेयर्स विलेजर ऑक्सीडेशन, उसके बाद Claisen condensation and pinacol pinacolone rearrangement, ठीक है। उसके बाद ये दोनों क्या है भाई, है ना, आप इसको आरएस नोमेनक्लेचर से भी देखने से तो सब कुछ सेम ही लग रहा है, ठीक है। अब मेन बात यह है कि आप इसको किस तरीके से देखते हैं। देखिए एक तरीका तो यही है कि आप इनका जो है नेमिंग करें, कहीं से कर ले, एक दो तीन चार यहां से कर लें, चाहे यहां से कर लो, चाहे यहीं से कर लेते हैं, एक दो तीन चार। तो जब आप देखेंगे सारी चीजें आइडेंटिकल आएंगी। जैसे अगर मैं बात करूं फर्स्ट इसको प्रेफरेंस देंगे, सेकंड थर्ड फोर्थ, तो यहां से जब हमने देखा होगा तो वन टू थ्री की कोई फर्क नहीं पड़ेगा। These are totally identicals. ये क्या है आपका भाई, ये दोनों आइडेंटिकल है। आप इसको अलग अलग तरीके से देख सकते हैं, आप इसको अलग अलग तरीके से देख सकते हैं, आप इसका जो है फिशर प्रोजेक्शन भी बना सकते हैं। उसके बाद these are identicals, ये आपका आइडेंटिकल आएंगे। तो ज्यादातर कोशिश कीजिएगा इस टाइप में आप आरएस नोमेनक्लेचर के अकॉर्डिंग आईयूपीएसी नेम लिखें, और आईयूपीएसी नेम अगर सेम आ जाए तो पक्का आइडेंटिकल होंगे। कभी भी दो आइसोमर्स के जो आइसोमर होते हैं, एनेंशियोमर, डायस्टेरोमर, उनका आईयूपीएसी नेम आपको सेम नहीं मिलेगा। आइडेंटिकल कंपाउंड्स का ही आईयूपीएसी नेम आपको सेम मिलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई, the stereochemical requirement for E two elimination. सभी को पता होता है भाई, एंटी पेरीप्लेनेटरी, एंटी आपका बोल सकते हैं आप, बेसिकली एंटी एलिमिनेशन होता है ई टू के अंदर, एंटी एलिमिनेशन, ठीक है। तो सिंपल है, इसमें कोई ज्यादा एक्सप्लेन करना भी नहीं है। Next question is related to thermo, uh, sorry isomerism, stereochemistry. अच्छा क्वेश्चन है। Ethyl, ethyl, ethylene glycol skew conformation is more stable than staggered conformation. Okay, staggered conformation is unstable due to steric hindrance. Ethylene glycol की जो खास बात है ना, यहां पे ध्यान दीजिएगा आप, C H two O H and C H two O H. देखिए स्टूडेंट, ये कह रहा है कि इसकी जो स्क्यू कॉन्फॉर्मेशन है वो ज्यादा स्टेबल होती है, उस बिल्कुल सही बात है ये। बेसिकली आप स्क्यू कॉन्फॉर्मेशन की बजाय आप बोले कि इसकी गोज फॉर्म ज्यादा स्टेबल होती है। देखिए जब आप इसका न्यूमैन प्रोजेक्शन बनाएंगे, मैं अगर आपको बना के दिखाऊं, यहाँ पे OH, यहाँ पे OH, बाकी जगह एच एच लगा देना, बाकी फंडा आपका खत्म हो जाएगा यहाँ पे इस प्रकार से हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, ये these are इसका ना जो एंटी फॉर्म होती है, एंटी फॉर्म, एंटी फॉर्म से भी ज्यादा स्टेबल होती है इसकी गोज फॉर्म। उसके पीछे रीजन होता है इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग। उसके पीछे रीजन क्या होता है? Intramolecular hydrogen bonding. बात ये दोनों ठीक है। स्टैगर्ड कॉन्फॉर्मेशन अनस्टेबल होता है स्टेरिक हिंड्रेंस की वजह से, ये भी सही है यहां पे, बट दोनों बातें ठीक है, बट रीजन, सॉरी रीजन इसका बढ़िया एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, रीजन इसका अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर रहा है, करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है रीजन, तो इसलिए B is the correct answer. बात दोनों ठीक है बट इनका कोई लेना देना नहीं है आपस में, इसलिए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बन गया बी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Methoxy methyl chloride undergo hydrolysis more. Methoxy बना के देख लो भाई, यहां पे आ गया ओ सी एच थ्री, ठीक है ना, ये हो गया जी मिथोक्सी, उसके बाद फिर से मिथाइल क्लोराइड आ गया जी, ये रहा। अरे भाई इसका हाइड्रोलिसिस तो बड़ा जबरदस्त वाला होगा। रीजन क्या है? जैसे ही क्लोरीन यहां से जाएगा कार्बोकटाइन बनेगा, this carbocation is highly stabilise by O C H three, back bonding बोल दो, प्लस एम बोल दो, तो ये तो बिल्कुल सही है। तो methoxy methyl chloride undergo S N one reaction, हाँ सही है ये दोनों बातें, तो ये बातें दोनों ही सही हैं, इसी वजह से ये देखने को भी मिलता है कि आपका A is the correct answer, assertion भी ठीक है एंड रीजन भी ठीक है, A is the correct answer. Next question की बात कर लेते हैं स्टूडेंट। यस, ये बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, समझते हैं इसको। Consider the following reaction involving S N two mechanism A B C.
Which above the following reaction will be accelerated in increasing solvent ionizing power? तो देखिए, अगर आप चाहते हैं कि सोलवेंट आयनाइजिंग पावर या सोल, सोलवेंट की पावर तो अगर इंक्रीज करके तो किसके लिए ज्यादा मतलब वो मैटर करता है यहाँ पे, तो वहाँ पे ये चीज मैटर करती है जहाँ पे सबस्ट्रेट एंड आपका न्यूक्लियोफाइल न्यूट्रल होते हैं। जहाँ पे आपका सबस्ट्रेट एंड न्यूक्लियोफाइल न्यूट्रल होते हैं वहीं पे ये चीज देखने को मिलती है। तो यहाँ तो न्यूक्लियोफाइल के ऊपर चार्ज है, यहाँ भाई आपके पास न्यूक्लियोफाइल के ऊपर चार्ज है एंड आपका सबस्ट्रेट के ऊपर भी चार्ज, ना ए सही है ना बी सही है, सॉरी ना ए सही है ना सी, तो only B is the correct answer, only B is the correct answer. जहाँ पे न्यूट्रल होंगे ना सबस्ट्रेट एंड आपका न्यूक्लियोफाइल, तो वहाँ पे आपका इसका सोलवेंट आयनाइजिंग पावर का रोल देखने को मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या यह रेजोनेंस स्टेबलाइज है? क्या यह रेजोनेंस स्टेबलाइज है? देखिए भाई, अगर ये अपना लोन पेयर इसको डोनेट करे तो पक्का ये रेजोनेंस स्टेबलाइज हो सकता है। ठीक है, ये हो सकता है, तो इसको रेजोनेंस स्टेबलाइज बोल सकते हैं। In the above structure formal charge on carbon plus one है, नाइट्रोजन के ऊपर माइनस वन है क्या? नहीं, नाइट्रोजन के ऊपर माइनस वन नहीं है। अगर नाइट्रोजन अपना लोन पेयर डोनेट कर देगा तो फिर उसके ऊपर प्लस आ जाएगा, है ना। तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज का तो कोई फंडा बनता दिख नहीं रहा है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें यहाँ पे रेजोनेंस के बाद, तो स्टेटमेंट फर्स्ट ठीक है, सेकंड गलत बोल सकते हैं। So C is the correct answer. Statement first सही है एंड सेकंड वाली गलत है, तो C is the correct answer. तो भाई CUET PG 2022 का हमारा लास्ट क्वेश्चन आ गया है। होप कि आपको सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। आप बनाओ Z two phenyl but two ene, Z बोला है, ठीक है ना, ये रहा। जेड का मतलब होता है जो, अ, फर्स्ट प्रायोरिटी एंड यहाँ पे भी फर्स्ट प्रायोरिटी आमने सामने आ जाए, तो ये जेड है। ये कह रहा है कि reaction of Z two phenyl butene two butene with bromine leads to, ये एंटी एडिशन भी करती है और सिन एडिशन भी करती है। जबकि जो सिंपल आपका जो ब्यूटीन होती है ना जेड टू ब्यूटीन, वो आपका हंड्रेड परसेंट एंटी एडिशन करती है। तो ये कह रहा है कि ऐसा क्यों है कि ये, अ, थर्टी सेवन परसेंट आपका सिन एडिशन शो करती है। तो उसके पीछे रीजन आता है डी, और मैं एक्सप्लेन भी करता हूं क्यों। देखिए, जब यहाँ पे आपका बी आर आके इस, अ, अ, ब्लू पेन से देखते हैं, सॉरी इसी से देखना पड़ेगा। जब यहाँ पे ये बॉन्ड ब्रेक होगा, ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा और यहाँ पे कौन आएगा, बी आर, बी आर आएगा, बी आर ऐसे आगे जुड़ेगा, पॉजिटिव चार्ज इसके ऊपर आ गया। अब क्या होना है, है ना, अब ये कह रहा है कि ये कैसे, देखो एक कंडीशन तो ये हो सकती है कि हम भाई इस बॉन्ड को यहाँ ब्रेक करें और ये पॉजिटिव चार्ज आए, तो ये पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस स्टेबलाइज तो नहीं है, ठीक है। और दूसरी कंडीशन ये बन सकती है कि आप इस बॉन्ड को यहां ब्रेक करें और यहां पे पॉजिटिव चार्ज आए, this is resonance stabilise. तो यही बात यहां पे लिखी हुई है, bromium, bromium ion is less stable than corresponding open carbocation intermediate. तो आप इस तरीके से इसको समझ सकते हैं। तो जो बढ़िया इसका करेक्ट आंसर जो आएगा वो D, D only, D only is the correct answer, D only is the correct answer. तो ये था जी हमारा CUET PG 2022 का कंप्लीट सॉल्यूशन। होप कि आपको समझ में आया होगा कि किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में या पर्सनली मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.